Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 22nd of May 2024. तो गाइस आज है तारीख 22 मई 2024 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, इस लेक्चर में हम केवल Indian Express ही नहीं, उसके साथ साथ PIB, Down to Earth, Livemint, Hindustan Times सभी के न्यूज़ आर्टिकल्स को प्रॉपर बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में कवर करते हैं। इस लेक्चर का एंड बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको मिस मत करना, क्योंकि वीडियो के लास्ट में डेली बेसिस पे आप लोगों का एक टेस्ट होता है। पूरे लेक्चर को फुल कंसंट्रेशन के साथ में अगर आप सुनते हो और लास्ट में उसे टेस्ट को अटेम्प्ट करते हो, जो भी आपका स्कोर आएगा उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखोगे। डिसिप्लिन के साथ में डेली बेसिस पे ये काम करना है, एक हैबिट आपकी डेवलप हो जाएगी। फिर एग्जामिनेशन में बैठोगे तो आपको लगेगा यार ये काम मैं डेली कर रहा था। एग्जामिनेशन में बहुत सारे फ़ायदे दोस्तों आपको इसके मिलेंगे, तो प्लीज़ इससे केवल ये फ़ायदा नहीं है, और भी बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे। आपका कंसंट्रेशन लेवल इंप्रूव होगा, है ना, मेमोरी पावर इंप्रूव होगी, क्योंकि चीज़ों को आप याद रख के उन क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर रहे होंगे। ठीक है, तो मेक श्योर कीजिए उस क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करें, अपना स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के जाएं। बाकी डेली बेसिस पे मॉर्निंग में 5 बजे वीडियो अपलोड हो जाता है, तो डेली हैबिट बनाएं कि मॉर्निंग में ही इस वीडियो को देखकर मैं ख़त्म करूं। फिर बाकी The Hindu का वीडियो आता है, उसको बाकी अपने शेड्यूल में ऐड कर सकते हो, धीरे धीरे करके बाकी सारी चीज़ों को कवर अप कर सकते हैं। चलिए, बाकी इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह चाहिए तो उसके लिए क्या करना होगा, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सबसे पहले और इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो आज का थंबनेल भी हमने इसी के बेसिस पर बनाया है। हमारे साइंटिस्ट ने एक पृथ्वी जैसा नया ग्रह ढूंढकर उसके बारे में जानकारी बताई है। तो दोस्तों उस ग्रह के बारे में क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या खासियत है उसकी, वो सब आजकल न्यूज़ में चल रहा है, तो इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे। एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन सकता है, क्वेश्चन किस तरीके से बनेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चाहो तो आप गूगल पर जाकर ये जो वर्ड है ना स्पेक्यूलूस थ्री बी, इसको सर्च कर सकते हो। आपको सौ आर्टिकल मिलेंगे इस टॉपिक से रिलेटेड, जहां पर बताया जा रहा है कि अर्थ के साइज जितना एक नया प्लैनेट यहां पर डिस्कवर किया गया है हमारे एस्ट्रोनॉमर्स के थ्रू। तो अभी न्यूज़ क्या है दोस्तों, हर एक आर्टिकल में ये जो खबर है आपको इस तरीके से ऊपर 3-4 लाइनों में मिल जाएगी। उसके बाद असली डेटा यानी एग्जामिनेशन में जहां से क्वेश्चन बनेंगे वो डेटा यहाँ पर आपका यहाँ से शुरू होगा। हर एक आर्टिकल में कुछ इस तरीके की फीचरिंग देखने को मिलेगी। तो न्यूज़ आपको बता ही चुका हूँ, जो हमारी इंटरनेशनल टीम एस्ट्रोनॉमर्स की, उन्होंने हाल ही में एक नया पृथ्वी जैसा, पृथ्वी के आकार का जो प्लैनेट है उसको इन्होंने डिटेक्ट किया। उसको नाम दिया गया स्पेक्यूलस थ्री बी। ये प्लैनेट कितनी दूरी पर है? हमारे पृथ्वी से लगभग 55 लाइट ईयर्स की दूरी पर है, यानी बहुत बड़ा डिस्टेंस है ये।
ठीक है, जैसे हमारी पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा रही है, उसी प्रकार से दोस्तों ये जो नया वाला प्लैनेट है ये भी एक रेड ड्वार्फ स्टार का चक्कर लगा रहा है। ठीक है, लेकिन चक्कर लगाने में दोनों के बीच में कुछ फर्क है। वो फर्क क्या है वो अभी थोड़ी देर में आपको पता चल जाएगा। तो ये स्पेक्यूलस थ्री बी क्या है? हमारे पृथ्वी जितना जो आकार है उस आकार का एक नया प्लैनेट। तो क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली ये बनेगा कि हाल ही में स्पेक्यूलस थ्री बी न्यूज में था, ये क्या है? ठीक है, अब ये प्लैनेट क्या कर रहा है? ये चक्कर लगा रहा है रेड ड्वार्फ स्टार का। ठीक है, एक रेड ड्वार्फ स्टार है बड़ा सा। ये जो स्टार है दोस्तों ये जुपिटर के साइज का है, ध्यान रखिएगा, है ना। और जो यहाँ पे प्लैनेट है वो हमारे पृथ्वी साइज जितना ही है, जैसा यहाँ पर मेंशन किया भी है। जो ये रेड ड्वार्फ स्टार है ये जुपिटर साइज जितना है। ये भी यहाँ पर क्या कर रहा है, लाइट्स को एमिट करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ऑब्वियसली सन से काफ़ी ज़्यादा कम पावर इसमें आपको नजर आएगी। ठीक है, उसके अलावा दोस्तों एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखना, जो ये स्पेक्यूलस थ्री भी है ये बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर रेडिएशन को रिसीव करता है अपने सन से, क्योंकि जैसे दोस्तों हम समझ रहे हैं कि हमारी पृथ्वी सन का चक्कर लगाती है, उसी प्रकार से हम यहाँ पर यह भी मान रहे हैं कि जो ये प्लैनेट है, नया वाला प्लैनेट, वो अपने इस रेड ड्वार्फ स्टार का चक्कर लगाता है। रेड ड्वार्फ स्टार को एक सन के तौर पर रखा गया है, तो ये अपने सन से बहुत बड़े लेवल पर रेडिएशंस को रिसीव करती है ये वाली नई वाली प्लैनेट। ठीक है, ध्यान रखना इसके बारे में। तो जब बहुत ज़्यादा रेडिएशंस आती हैं दोस्तों, तो यहाँ पर जो एटमॉस्फेयर है वो सही से प्रेजेंट नहीं है। ये जो प्लैनेट है इस पर इतनी ज़्यादा एनर्जी रिसीव होती है, आप ये कह सकते हो जो हमारी पृथ्वी पर सूर्य से एनर्जी आती है ना, उससे 16 गुना ज़्यादा यहाँ पे एनर्जी को रिसीव किया जाता है। और जैसे यहाँ पर आपको पता होगा पृथ्वी क्या करती है, 365 दिनों में हमारे सूर्य का एक चक्कर लगाती है। उसी प्रकार से ये जो नया वाला प्लैनेट है ये 17 घंटे के अंदर अंदर अपने स्टार को पूरी तरह से ऑर्बिट कर लेता है। लेकिन इसमें एक खास बात है, आपको पता है पृथ्वी सूर्य का चक्कर तो लगा रही है, लेकिन अपने एक्सिस पर भी घूम रही है, अपने एक्सिस पर घूम रही है, जिससे यहाँ पर दिन रात दिन रात दिन रात ऐसे होता रहता है, है ना। अभी यहाँ पर दिन हो रहा है तो फिर यहाँ पर अभी रात आएगी, क्योंकि जो हमारा प्लानिट है वो घूम जाएगा। ठीक है, लेकिन दोस्तों ये जो नया वाला प्लानिट है ना, ये एक जगह पर लॉक है, अपने वाले एक्सिस पे तो लॉक है, लेकिन ये ऐसे ही यहाँ पर अपने सूर्य के किनारे किनारे घूमता है। अपने एक्सिस पर लॉक होने का मतलब क्या है, इस पे एक्सिस पर लॉक होने का मतलब है इसमें एक साइड तो यहाँ पर दिन रहेगा फिक्स और एक साइड यहाँ पर रात रहेगी, ये चेंज नहीं होगा। ये इसमें एक खास चीज़ है और ये थोड़ा सा यहाँ पे अलग कर देता है हमारे इस वाले प्लानिट से। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे मैंने बोला एक साइड डे साइड रहने वाला है हमेशा हमेशा, और एक साइड यहाँ पर इसका नाइट साइड यानी कि पूरा अंधेरा अंधेरा रहने वाला है।
ठीक है, क्योंकि ये अपने एक्सिस पर पूरी तरह से लॉक है, ध्यान रखिएगा इसके बारे में। अब जो ये डिस्कवरी है किसने की है, ये पूरा का पूरा एक प्रोजेक्ट चलाया गया है जिसको नाम ही दिया गया स्पेक्यूलस प्रोजेक्ट। इसकी फुल फॉर्म है search for planets eclipsing ultra cool stars. तो इस प्रोजेक्ट के तहत ये डिस्कवरी हुई। इसमें कई सारे कंट्रीज के यूनिवर्सिटीज़ के जो कोलैबोरेशंस हैं वो हुए हैं, उनकी मदद से ये डिस्कवर किया गया। जैसे यूनिवर्सिटी ऑफ लीग, ये बेल्जियम की है, इन्होंने कोलैबोरेशन किया है यूनिवर्सिटीज़ ऑफ बर्मिंघम के साथ में, ठीक है। फिर यहाँ पर कैम्ब्रिज है, बर्न है, उसके अलावा यहाँ पर आप देख पाओगे मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलेगा। ये सब साथ में आकर इन्होंने यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो स्टडी है या कह सकते हो एक नया एक डिस्कवरी है वो हमको यहाँ पर दी है, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने कौन सी ऑब्जर्वेटरी का इस्तेमाल किया है, वो ऑब्जर्वेटरी जो चिली नाम का देश जो साउथ अमेरिका में है, वहाँ पर एक डेजर्ट है एटाकामा डेजर्ट, वहाँ डेजर्ट पर एक ऑब्जर्वेटरी लोकेटेड है। उसी ऑब्जर्वेटरी का यूज़ करके इस नए से प्लैनेट के बारे में सारी जानकारी हमको मिली है। ये बात क्लियर हो गई। अब दोस्तों बड़ी देर से हम रेड ड्वार्फ स्टार के बारे में डिस्कशन कर रहे थे जिसका चक्कर काट रही है ये नई वाली प्लैनेट। तो ये रेड ड्वार्फ स्टार क्या है? ये एक प्रकार का लो मास स्टार है, इसमें कोई ज़्यादा वेट है नहीं, है ना। एक कॉमन प्रकार का यहाँ पर स्टार देखने को मिलेगा जैसा हमारे मिल्की वे गैलेक्सी में प्रेजेंट होता है। हालांकि यहाँ पर हमारे सूर्य से काफ़ी छोटा है, काफ़ी ठंडा है, सूर्य जितनी एनर्जी इसमें नहीं है, सूर्य जितना कंपैरिजन हम इसको नहीं कर सकते, ठीक है। उसके अलावा मैं बता ही चुका हूँ इसमें इतनी ज़्यादा एनर्जी नहीं है, सूर्य से काफ़ी ज़्यादा डिम भी देखने को मिलेगा, लेकिन इसका जो लाइफ स्पान है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा है। न्यूक्लियर फ्यूल का कंजम्पशन काफ़ी स्लो होता है, जिस वजह से यहाँ पर कह सकते हो इससे हम बहुत सारी जानकारी निकाल सकते हैं। हम ये स्टडी कर सकते हैं कैसे प्लैनेट्स का इवोल्यूशन हुआ, है ना, ये सारी जानकारी हमको मिल सकती है दोस्तों। कैसे कैसे यहाँ पर जो हैबिटेबिलिटी है वो समय के साथ में बढ़ती चली गई। तो इस बेसिस पर नई स्टडीज़ और भी आ सकती है, इसके बारे में ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। बात हो रही है विशिंग के बारे में, एग्जाम के लिए रेलिवेंट है। तो विशिंग क्या है? एक नया तरीका लोगों को लूटने का या लोगों को फंसाने का। तो हाल ही में सरकार ने एक सर्कुलर रिलीज किया है और जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनको वार्निंग दी है कि भाई आप ज़रा इस साइबर क्राइम वाले अटैक से बचिएगा। हम अवेयरनेस पहले ही फैला रहे हैं, अगर आपके साथ में कुछ ऐसा होता है तो प्लीज़ वहीं पर चौकन्ने हो जाना। अच्छा, ऐसा क्या हो रहा है? तो दोस्तों यहाँ पर ये जो विशिंग वर्ड है ना, ये दो वर्ड से मिलकर बना है, voice plus phishing. Voice plus phishing का मतलब यहाँ पर यह है कि कोई व्यक्ति जो फ्रॉडस्टर होगा, स्कैमस्टर होगा, जो आपके साथ स्कैम करने वाला है, वो मोबाइल फ़ोन पर एक कॉल करेगा। उस कॉल्स के माध्यम से यहाँ पर एक इंसान की इंफॉर्मेशन निकालने की कोशिश करेगा।
ये एक ऐसी टेक्निक है जहां पर एक व्यक्ति, एक फ्रॉडस्टर क्या करने वाला है, एक अब पीड़ित को शिकार बनाएगा, उसके फ़ोन पर कॉल करेगा, उसको ट्रिक करने की कोशिश करेगा, उसके मोबाइल पर एक कह सकते हो कि खतरनाक सी जो लिंक है या फाइल है वो भेज देगा और उस व्यक्ति को बार बार यहाँ पर आ, कह सकते हो कि बहलाएगा फुसलाएगा कि आप इस पर क्लिक कीजिए, ठीक है, क्लिक करो इन्फॉर्मेशन आएगी, ये सब वो क्लिक कर देगा, वहीं पर फंस जाएगा, ठीक है। फिर उससे यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश करेगा। दूसरे केसेस में अगर आप देखोगे तो कुछ सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश की जाती है और अक्सर जो केसेस आए हैं वहाँ पर यह नज़र आया कि जो विक्टिम, जो शिकार बना है इंसान, उसको कॉल आई है मैनेजर के नाम से, है ना, कि भाई हाँ मैं मैनेजर बोल रहा हूँ, ज़रा ये इन्फॉर्मेशन फटाफट दो, और उसकी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन निकलवा ली गई। तो इससे यहाँ पर बचना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यही टैक्टिक्स का इस्तेमाल कर रहे हैं ये फ्रॉडस्टर। क्वेश्चन यह है कि कैसे हम इस विशिंग स्कैम को स्पॉट कर सकते हैं, कैसे हम जागरूक हो सकते हैं, कैसे हम इसका शिकार ना बने। उसके पीछे कई सारे स्टेप्स हमें अपनाने होंगे। सबसे पहला, प्री रिकॉर्डेड मैसेज। देखो बहुत सारे ओकेजन्स पर क्या हो रहा है, जो ये विशिंग कॉल है ये एक ऑटोमेटेड कॉल से शुरू हो रही है। वो व्यक्ति यहाँ पर लगातार बोलेगा अरे बहुत अर्जेंट है, ये काम करना है, बहुत अर्जेंट है, है ना, फटाफट यहाँ पर ये दो, ये इन्फॉर्मेशन दो, इस तरीके के यहाँ पर बार बार वो बहलाने फुसलाने का काम करेगा और वो दिखाएगा कि हाँ मैं एक सरकारी ऑफिशियल से, ऑफिशियल की साइड से बात कर रहा हूँ। इस तरीके की कोशिश करेगा आपको यहाँ पर अपने जाल में फंसाने की। आपके अंदर एक डर बनाना शुरू कर देगा, एक अर्जेंसी क्रिएट करना शुरू कर देगा कि हाँ भाई फटाफट ये इन्फॉर्मेशन दो, जल्दी से ये काम करना है, वरना देर हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। उसी चीज़ में इंसान फंस जाएगा जिसको इसके बारे में जागरूकता नहीं होगी। तो इसका पकड़ने का सही तरीका है इसकी ऑडियो के ऊपर ध्यान देना। अगर किसी को डाउट है दोस्तों तो वो ध्यान रखना है उसको कॉल की ऑडियो क्वालिटी के ऊपर में या कोई बैकग्राउंड नॉइसेस जो आ रही हैं, क्योंकि यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो ये कॉल आएगी इसमें थोड़ी सी रोबोटिक साउंड सी यहाँ पे नजर आएगी। इसका मतलब एक रोबो कॉल हो सकती है। तो उसको अगर आप पहचान लोगे और अगर इस तरीके से कोई फोर्स करेगा या जल्दबाजी दिखाएगा, दिखाने की कोशिश करेगा, तो उसके साथ में बिल्कुल भी कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करनी ही नहीं है, ठीक है। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से, प्लीज़ यार मेक श्योर क्या करें, वीडियो पे लाइक का बटन प्रेस कर दिया करें। दो हज़ार लाइक्स का टारगेट है जिसको प्लीज़ आप सपोर्ट कर सकते हैं। तो बात हो रही है कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, हाल ही में न्यूज़ में था। आओ मैं आपको इसके बारे में डिटेल्स बताता हूं कि एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं। ये खबरों में क्यों है? क्योंकि हाल ही में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने आंध्र प्रदेश बायोडाइवर्सिटी बोर्ड के साथ में पार्टनरशिप करने के बाद एक नए मेंढक की स्पीशी को डिस्कवर किया है। ये वापस से डिस्कवरी हुई है दोस्तों, रीडिस्कवर किया गया है। ये मेंढक जो श्रीलंका में पाया जाता है, नाम है Sri Lankan golden backed frog. Scientific name है लेराना ग्रेसिलिस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। तो लगभग दोस्तों दो सेंचुरीज बाद, 200 साल बाद कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर में ये जो फ्रॉग है वो वापस से रिडिस्कवर किया गया है। इस वजह से यहाँ पर एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपसे डायरेक्टली जो लोकेशंस है वो पूछ ली जाती हैं। तो ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है ध्यान रखिएगा, आंध्र प्रदेश के अंदर में, स्पेशली चित्तूर डिस्ट्रिक्ट में। आंध्र प्रदेश कहाँ पर है तो ये आप इंडिया का मैप देख पाओगे दोस्तों, ये है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश कई सारे स्टेट्स के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है, जैसे उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटका एंड तमिलनाडु। ठीक है, इधर आप देख पाओगे ये आपका बे ऑफ बंगाल हो गया। तो यहाँ पर ये Kaundinya wild life sanctuary located है, स्पेशली चित्तूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। और ध्यान रखिएगा ये इकलौती सेंचुरी है पूरे राज्य में जहां पर बहुत सारे एशियन एलिफेंट्स पाए जाते हैं। यहीं पर यह मेंढक भी डिस्कवर किया गया है। इस मेंढक के बारे में ये इन्फॉर्मेशन शेयर की गई है। वैसे श्रीलंका में पाया जाता है और अभी यहाँ पर ये यहाँ भी नजर आया, इंडिया में भी देखने को मिला। तो ये जो सेंचुरी है दोस्तों, ये प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंडर भी कवर की गई है, जिसके बारे में भी हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे कई सारी नदियाँ बहती हैं, जैसे काईगल और रिवर कौंदनिया। ये दो नदियाँ इस सेंचुरी से बहती हैं और इसी कौंदनिया नदी के ऊपर में इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का नाम भी रख दिया गया है। अब थोड़ा सा इस जो फ्रॉग है, जो ये मेंढक है, इसके बारे में थोड़ा सा जो फैक्ट्स है, जो प्रीलिम्स के लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट तथ्य हैं, वो जान लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बोला जा रहा है कि इसको हम ग्रेवन हॉर्स फ्रॉग के नाम से भी जानते हैं या श्रीलंकन वुड फ्रॉग के नाम से भी जानते हैं, जो रैनिडे फैमिली से बिलोंग करता है। ये वो फ्रॉग है जो केवल श्रीलंका में पाया जाता था, लेकिन अभी कुछ और एरियाज में भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि एक समय पर लगभग आज से 15 मिलियन साल पहले अगर आप देखोगे, इंडिया श्रीलंका थोड़े से अलग हुए। ये बात है लगभग अर्ली मायोसीन एरा के समय की। तो सेपरेशन ऑफ इंडिया श्रीलंका उसी समय पर हुआ था, उससे पहले यहाँ पर एक जॉइंट आपको वो पर्टिकुलर लैंड देखने को मिलता था। तो ये जो फ्रॉग की स्पीशी है, ये कुछ स्पीशीज इंडिया में भी पाई जाती हैं, स्पेशली ईस्टर्न घाट्स में, और कुछ स्पीशीज श्रीलंका में भी पाई जाती हैं। अब श्रीलंका में तो नॉर्मली देखने को मिलता है, लेकिन इंडिया में 200 साल बाद वापस से रिडिस्कवर किया गया है। हालांकि दोनों के बीच में अगर आप थोड़ा सा जेनेटिक डिफरेंस देख सकते हो, ये भी हमारे पास में कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर की गई है। ठीक है, तो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से स्पेशली कौंडिन्या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में तो याद रखना ही रखना है। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पर बात हो रही है कैल्शियम कार्बाइड के बारे में, तो जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हाल ही में मैंने इसके बारे में डिस्कशन भी किया था अपने The Hindu के वीडियो में। बात यह है कि जो FSSAI है, that is Food Safety and Standards Authority of India, जो कि आपको अच्छा खाना पहुंच सके, क्वालिटी वाला फूड पहुंच सके, इस चीज़ को इंश्योर करने का काम करती है। इन्होंने जितने भी फ्रूट हैंडलर्स हैं, जो भी यहाँ पर फलों का व्यापार कर रहे हैं या फूड बिजनेस ऑपरेटर्स हैं, उन सबसे बोला कि भैया आप कैल्शियम कार्बाइड का बिल्कुल भी यूज़ मत करना।
कैल्शियम कार्बाइड का आजकल इस्तेमाल होता है आम को पकाने के लिए। अब होता यह है दोस्तों, आम को नेचुरली पकने में थोड़ा समय लगता है, लेकिन उन्हें ट्रेड करना है, बहुत सारा प्रॉफिट कमाना है, तो उसके लिए वो क्या कर रहे हैं, आम को जल्दी जल्दी पकाने के लिए कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल कर रहे हैं। और वही कैल्शियम कार्बाइड है जिसके ऊपर बैन लगाया गया है, जो इंसान के हेल्थ के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। उसी के बारे में दोस्तों ये डिस्कशन हुआ हुआ है कि एफएसएसआई ने चेतावनी दे दी है कि अगर आप इस कैल्शियम कार्बाइड का यूज़ करते हो तो हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे, कोई भी इसमें पकड़ा गया तो। तो कैल्शियम कार्बाइड का केमिकल फॉर्मूला है सी ए सी टू। इसको हम मसाला के नाम से भी जानते हैं। ये एक ऐसा एजेंट है जिसका इस्तेमाल होता है आम को पकाने के लिए। ये वही एजेंट है दोस्तों, इसमें से एसिटिलीन गैस भी रिलीज होती है। बहुत सारे हार्मफुल ट्रेसेस आपको देखने को मिल जाएंगे। आर्सेनिक एंड फॉस्फोरस इसके अंदर में प्रेजेंट है, जो इंसान के लिए बहुत बड़ा खतरा है। मैन्युफैक्चरिंग की बात करेंगे तो इस कैल्शियम कार्बाइड को बनाया जाता है चूना और कार्बन के मिक्सचर को गर्म करके लगभग 200 से लेकर 2100 डिग्री सेल्सियस में, और ये पूरी तरह से बैन है। हमारा एक प्रॉपर एक्ट है 2011 का, food safety and standards prohibition and restriction on sales regulation, उसके तहत यहाँ पर इसको बैन किया गया है। अब इसके यूज़ के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल किया जाता है मेटल इंडस्ट्रीज़ में, खनन करते वक्त, माइनिंग करते वक्त भी यहाँ पर इसका यूज़ किया जाता है, और वही जो केमिकल है उसका यूज़ कर रहे हैं फलों को पकाने के लिए। अब क्वेश्चन यह है इसका हेल्थ इंपैक्ट क्या हो सकता है। अगर एक इंसान इसको लगातार कंज्यूम करता है, उसके बॉडी में कैल्शियम कार्बाइड पहुंचता है, तो इससे बहुत सारे सीरियस हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, जैसे शरीर में थकावट हो सकती है, इरिटेशन हो सकता है, कमजोरी हो सकती है, कह सकते हो बार बार सर घूम सकता है, बेहोशी सी हो सकती है, वॉमिटिंग हो सकती है, स्किन अल्सर्स हो सकते हैं। ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर एक इंसान में देखने को मिल सकती है अगर वो कैल्शियम कार्बाइड के लगातार ज़्यादा कॉन्टैक्ट में आता है तो। क्लियर? चलिए एक और आर्टिकल, यहाँ पर आइबेरियन लिंक्स के बारे में बात हो रही है। वैसे इसके बारे में भी The Hindu में डिस्कशन कर लिया है हमने, लेकिन काफ़ी सारे लोग यही वीडियो देखते हैं। कल अपना स्किप भी हो गया था वीडियो, आपको पता होगा, तो उस बेसिस पर मैं नहीं चाहता कोई आर्टिकल छूटे जो केवल ये वाला वीडियो देख रहे हैं। और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो दोनों जगह पर कवर कर लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका रिविजन भी हो जाएगा जिन्होंने वहाँ पे कवर कर लिया है। तो बात हो रही है दोस्तों आइबेरियन लिंक्स के बारे में। चलिए समझते हैं क्या है पूरा मामला। हाल ही में स्पेन की सरकार ने यह बोला कि जो आइबेरियन लिंक्स की पॉपुलेशन है, जो एक समय पर साल 2020 में केवल 1000 थी, वो अभी 2024 में पॉपुलेशन बढ़कर 2000 के आसपास हो चुकी है, 2000 से भी ज़्यादा हो चुकी है। तो आइबेरियन लिंक्स की पॉपुलेशन इंप्रूव हुई है, उसी के बारे में ये आर्टिकल कवर किया गया है कि 2020 से अगर हम अभी तक कंपेयर करें तो डबल सी हो चुकी है इनकी प्रजाति। तो एग्जाम के लिए रेलिवेंट है, स्पेशली एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से। अब बात आती है आइबेरियन लिंक्स के बारे में, तो दोस्तों एक बिल्ली जैसी स्पीशी दिख रही होगी जिनके पॉइंटेड से, नुकीले से यहाँ पर आपको ये कान देखने को मिलेंगे। आइए और बाकी बातें बताता हूँ।
तो एक कार्निवोर स्पीशी है, दूसरे एनिमल को खाने का काम करती है और ये केवल यूरोप में ही पाई जाती है। यूरोप में स्पेशली कहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्पेन और पोर्चुगल, इन दोनों कंट्रीज़ में आपको ये देखने को मिलेगी। ये दुनिया की सबसे ज़्यादा खतरे में रहने वाली प्रजाति है। पॉइंटेड ईयर्स हैं इनके, लंबे पैर होते हैं और लेपर्ड जैसी यहाँ पर स्किन होती है, छोटे छोटे डॉट्स इनके शरीर पर देखने को मिलेंगे। ये जो स्पीशी है बाकी सारे कैट की स्पीशीज़ की तरह ही होती है, थोड़े बहुत डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे। हालांकि ये नॉक्टर्नल है, रात में ज़्यादा एक्टिव रहती है। हैबिटेट की बात करेंगे तो मेडिटेरेनियन एरिया जो है वहाँ पे ग्रासलैंड्स हैं, वहाँ पर ज़्यादातर ये पाई जाती हैं। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे तो जैसे मैंने आपको बता दिया, जो आइबेरियन पेनिनसुला है केवल यहीं पर यह प्रजाति पाई जाती है, पूरे यूरोपियन यूनियन में नहीं पाई जाती। ये प्रजाति केवल स्पेन और पोर्चुगल में ही मिलती है। थ्रेट्स की बात करेंगे तो पिछले कुछ समय पर इनका बहुत ज़्यादा शिकार हुआ है, इलीगल हंटिंग हुई है, है ना। इनका जो शिकार है या फिर खाना जो इनको मिलता है वो कम हुआ है, जिस वजह से इनकी जो पॉपुलेशन है वो भी लगातार खतरे में पड़ गई थी। इसी वजह से कंजर्वेशन स्टेटस के अंदर आईयूसीएन के रेड लिस्ट में इनको एंडेंजर्ड कैटेगरी में कवर किया गया है, यानी कि आज के समय पर यह प्रजाति काफ़ी ज़्यादा खतरे में है। साइट्स में इसको अपेंडिक्स टू में रखा गया है, यानी कि इसको हाई प्रोटेक्शन दी गई है। जो व्यापार इसका होता है इंटरनेशनल ट्रेड पर वो करना इतना आसान है नहीं, तो ये कंजर्वेशन स्टेटस डायरेक्टली एग्जामिनेशन में पूछ लिए जाते हैं, तो ध्यान रखना भी ज़रूरी है। चलिए आगे आते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बात की गई है नेशनल एंडेंजर्ड स्पीशीज़ डे के बारे में। ये डे अभी रिसेंटली काफ़ी न्यूज़ में था, दुनिया भर में इस डे को सेलिब्रेट किया गया, इस वजह से खबरों में। तो ये जो नेशनल एंडेंजर्ड स्पीशीज़ डे है, आपको नाम से पता चल रहा है जो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं, ऐसी प्रजातियां जो काफ़ी ज़्यादा खतरे में हैं, उनको प्रोटेक्शन देने के लिए, उनके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए यहाँ पर इस डे को हम हर साल सेलिब्रेट करते हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो दिन है इसको ऑब्जर्व किया गया है ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में अवेयरनेस फैला सकें। ठीक है, अवेयरनेस ये फैला सकें कि जो ह्यूमन एक्टिविटीज़, आज जो इंसानों की हरकत है जिसकी वजह से बहुत सारी जो स्पीशीज़ है वो खतरे में चली गई हैं, ख़त्म होने वाली हैं बहुत सारी प्रजातियां जानवरों की, तो उनके बारे में जागरूकता फैलाना कि इसका इम्पैक्ट क्या पड़ रहा है। तो हर साल ध्यान रखिएगा, जो नेशनल एंडेंजर्ड स्पीशीज़ डे होता है ये मई के महीने में तीसरे फ्राइडे को सेलिब्रेट किया जाता है। मई के महीने में जो तीसरा फ्राइडे आएगा उस समय पर इसको सेलिब्रेट करते हैं। इतिहास देखें तो 2006 में दोस्तों जो डेविड रॉबिन्सन है और एंडेंजर्ड स्पीशीज़ कोएलिशन है, इन्होंने मिलकर यहाँ पर इस नेशनल एंडेंजर्ड स्पीशी डे को एस्टेब्लिश किया था, जिसके बेसिस पर हर साल हम लोगों को थोड़ा सा जोर लगाकर समझाते हैं कि भाई आप एंडेंजर्ड स्पीशीज़ के सेफ्टी के लिए काम कीजिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए काम कीजिए। क्योंकि अभी भी अगर हम देखें आईयूसीएन का जो पूरा स्टेटस है उसके अकॉर्डिंग हमारे दुनिया में 40% एनिमल्स, इंसेक्ट, प्लांट्स वो ख़त्म होने की कगार पर हैं। तो इनके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। और अब की बार साल 2024 का जो थीम है वो है सेलिब्रेटिंग सेविंग स्पीशीज़। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, कोई भी पर्टिकुलर डे जो होता है उसका जो थीम होता है वो एज it is आपने पढ़ना होगा, उस थीम में कोई बदलाव नहीं किया जा सकता।
चलिए अगले आर्टिकल में बात की जा रही है थेरोस्पेरुमम लुशियरम। अब ये थोड़ा अजीब सा नाम है, क्या है? तो यहाँ पे दोस्तों हम एक प्लांट के बारे में बात कर रहे हैं जिसकी अपनी जो स्पेशलिटीज़ हैं वो बहुत ही अलग हैं। तो एक रेयर सा, बहुत मुश्किल से पाया जाने वाला प्लांट जिसका नाम मैंने आपको बताया बड़ा खतरनाक सा है, थेरोस्पेरम लुशेरम। ये वाली जो दोस्तों यहाँ पर प्लांट की प्रजाति है ये पाई गई है कहाँ पर? मिजोरम के अंदर में। मिजोरम में एक नेशनल पार्क है, फॉनगुईपुई नेशनल पार्क। तो फांगपुई नेशनल पार्क जो है यहाँ पर ये प्लांट की स्पीशीज़ देखने को मिली। और इस प्लांट की स्पीशी में क्या खास बात है ज़रा ये डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर पैरासिटिक टेरेस्ट्रियल प्लांट की एक नई प्रजाति है ये। ये एक ऐसी प्रजाति है जो खुद से आगे ग्रो नहीं करती, ये दूसरे पौधे के ऊपर डिपेंडेंट रहती है, ठीक है। ये खुद से दोस्तों अपने जड़ों के सिस्टम को डेवलप नहीं करती, क्योंकि किसी भी पौधे की जड़ अगर मजबूत है तो प्लांट बढ़िया तरीके से ग्रो होगा। तो हर पौधे में जड़ आपने देखी होगी, लेकिन यहाँ पर ये अपने खुद की रूट सिस्टम को डेवलप नहीं करती। तो ये आप आसपास का जो दूसरा प्लांट होगा उससे कनेक्शन बनाती है, उससे यहाँ पर दोस्तों उस वाले प्लांट से वाटर और मिनरल्स को अपने अंदर ऑब्टेन करती है, खींचती है, उसके हिसाब से ग्रो करती है। ये एक खास फीचर आपको देखने को मिलेगा इस वाले प्लांट का। और ऐसे प्लांट में यहाँ पर आप देख पाओगे क्लोरोफिल भी प्रेजेंट होता है। ये अपना खुद जो फूड होता है वो खुद से प्रोड्यूस कर लेते हैं फोटोसिंथेसिस से, जो नॉर्मली होता है प्रोसेस। कुछ केसेस में अगर आप देखो पाओगे तो इनकी जो ग्रोथ है वो काफ़ी रुक जाती है। क्यों? क्योंकि इनके आसपास कोई होस्ट प्लांट होता ही नहीं है जिसकी मदद से ये ग्रो कर सकें। तो दूसरे पे डिपेंडेंट है ये, है ना। दूसरे वाले प्लांट जो होस्ट प्लांट है उससे सारी एनर्जी खींच कर ये अपने खुद ग्रो करती हैं। दूसरा जो होस्ट प्लांट है उसका जो सैप कंडक्टिंग टिश्यू होता है उसमें से यहाँ पर ये एनर्जी को अपने अंदर खींचने का काम करती है। उनके पास में एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है इस वाले प्लांट के पास में जिसको बोलते हैं हॉस्टोरिया। तो ये जो नई स्पीशी पाई गई है कहाँ पे पाई गई है? मिजोरम के अंदर में फांगपुई नेशनल पार्क में। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो अभी हमने बात की है नए वाले प्लांट स्पीशी की, इसमें अगर आप देखोगे जो फूल वगैरह निकल कर आते हैं वो जुलाई से सितंबर के बीच में आते हैं। इसमें जो फल निकलते हैं वो अगस्त से अक्टूबर के बीच में निकलते हैं। इसका जो नाम है लोशेरम, इतना अजीब सा नाम कैसे रख दिया गया? तो ये नाम दोस्तों लुशाई ट्राइब के ऊपर रखा गया। मिजोरम में एक ट्राइबल कम्युनिटी देखने को मिलती है लुशाई ट्राइब्स, उनके नाम के ऊपर ये नाम रखा गया है। चलिए अब थोड़ा सा यहाँ पर फांगपुई नेशनल पार्क के बारे में जान लेते हैं। लोकेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये कहाँ पे लोकेटेड है? मिजोरम के अंदर में। मिजोरम कहाँ पर है? अगर आप पर्टिकुलर मैप देखोगे तो दोस्तों ये है मिजोरम, हमारा एक नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट है। मिजोरम से कौन कौन से स्टेट बॉर्डर इसको शेयर करते हैं? तो त्रिपुरा है, असम है एंड म्यांमार है। सॉरी म्यांमार कह रहा हूँ, मणिपुर है। म्यांमार इंटरनेशनल बाउंड्री को शेयर करता है मिजोरम के साथ में। तो यहाँ पर इसी बॉर्डर वाले रीजन पर यह पर्टिकुलर नेशनल पार्क लोकेटेड है। इसके बारे में आपने कुछ बेसिक चीज़ें ध्यान में रखनी है। इस पार्क को हम Phawngpui blue mountain national park के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी बड़ा माउंटेनियस रीजन भी आपको नजर आएगा।
चलिए अगले आर्टिकल में बात हो रही है यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के बारे में। एक इंपॉर्टेंट ग्रुप है, ऐसे ग्रुप्स को लेकर क्वेश्चंस अक्सर बनते रहते हैं। तो बात यह है कि जो इंडिया है दोस्तों वो सीरियसली अभी बातचीत स्टार्ट कर रहा है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात कर रहा है इस यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के साथ में। तो इस ग्रुप के साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर डिस्कशन हो रहा है। अगर ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है तो व्यापार में बहुत सारे फायदे होंगे, जो आपस में इस ग्रुप और भारत के बीच में व्यापार हो रहा है उसमें बहुत सारी छूट मिल सकेगी, जिससे व्यापार बढ़ सकेगा। तो अभी ये सब बातचीत को रखने के लिए जो बेलारूस के फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने अपनी दो दिन की विजिट भी डिक्लेयर की है इंडिया में कि भाई दो दिन के लिए आएंगे, डिस्कशंस चलेंगे बहुत सारे, जिस वजह से यहाँ पर यह पूरा ग्रुप यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन चर्चाओं में बना हुआ है। तो यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन से क्वेश्चंस बन सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन कोई बनेगा आप आराम से सॉल्व कर पाओगे, इतनी डिटेल्स मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा दूंगा। तो दोस्तों ये जो ग्रुप है एक इंटरनेशनल इकोनॉमिक यूनियन है। अगर आप देखोगे, जैसे आपने यूरोपियन यूनियन का नाम सुना है, यूरोपियन यूनियन में यूरोप के 27 के देश आपको देखने को मिलेगा, मिलेगा 27 देश का पूरा एक ग्रुप है यूरोपियन यूनियन। उसी प्रकार से यहाँ पर यह भी ग्रुप है, लेकिन इसमें 27 देश नहीं है, कम ही देश हैं, 5 देश हैं, Russia, Kazakhstan, Belarus, Armenia and Kyrgyzstan. तो दोस्तों यहाँ पर 3 2 5, इन 5 कंट्रीज का पूरा ये ग्रुप है जिसको नाम दिया गया है यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन। तो ये ग्रुप के साथ में भारत फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर बातचीत कर रहा है आज के समय पर। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होता है तो इन देशों के साथ में जो व्यापार होगा वो फ्रीली हो सकेगा, जो काफ़ी सारी ड्यूटीज़ चार्जेस लगाए जाते हैं वो यहाँ पर माफ़ किए जा सकेंगे, जिससे व्यापार में एक बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। ठीक है, तो दोस्तों इसके अंदर में कौन कौन से देश हैं? यूरो-, यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन में जो देश आते हैं वो सेंट्रल नदर्न एशिया से आते हैं और ईस्टर्न यूरोप के भी कंट्रीज आपको नजर आएंगी। इस यूनियन को बनाया गया था एक ट्रीटी के माध्यम से, एक पूरा एग्रीमेंट साइन हुआ था 29 मई 2014 में अस्ताना के अंदर, जिसके बेसिस पर यह पूरा का पूरा यूनियन तैयार किया गया। इसके अंदर कौन कौन से देश हैं, जैसे मैंने आपको बताया 5 देश हैं, Russia, Armenia, Belarus, Kazakhstan and Kyrgyzstan. इन देशों को कहीं पर लिख लो, जहां पर भी आपने इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस की जो भी यहाँ पर बॉडीज़ वगैरह को लेकर नोट्स बना रखे हैं उनमें ये कंट्रीज़ का नाम ध्यान रखना, मेंबर्स के बारे में क्वेश्चंस बनते हैं। नाउ दोस्तों ये जो पर्टिकुलर यूनियन है, जो ग्रुप है, इसको क्रिएट किया गया है ताकि ये पांचों देश आपस में मिलकर कोऑपरेट करके काम कर सके, एक दूसरे की इकोनॉमी को सपोर्ट कर सकें। यहाँ पर जो गुड्स का मूवमेंट है, सर्विसेज का मूवमेंट है, वो फ्रीली हो सके, है ना, व्यापार में एक दूसरे को बढ़िया तरीके से सपोर्ट कर सके, सिंगल पॉलिसी पे काम कर सके। ये इनका मेन मकसद है। इस बेसिस पर ये पूरा ग्रुप बनाया गया। और यहीं पर इसी ग्रुप के अंदर में छोटे-छोटे डिविजन्स बांटे गए। जैसे इसमें आता है एक सुप्रीम यूरेशियन इकोनॉमिक काउंसिल, ये एक हाईएस्ट बॉडी है इस पूरे ग्रुप की, ठीक है, ध्यान रखना। इसमें क्या है, हर ये जो 5 देश है ना, इन 5 देश के हेड्स जो है प्रेजेंट होते हैं इसी काउंसिल के अंदर में। इस काउंसिल के साथ एक और इसमें डिवीजन है, वो है यूरेशियन इकोनॉमिक कमीशन। ये कमीशन का जो हेडक्वार्टर है वो मॉस्को में है।
ये भी एक रेगुलेटरी बॉडी है जो इस पूरे यूनियन के ऊपर में ध्यान रखने का काम करती है। अब जो मेन पर्पज है इस कमीशन का, वो यहाँ पर इंश्योर ये करना है कि भाई ये जो पूरा यूनियन है अच्छे से काम कर रहा है नहीं कर रहा है, इसको आगे डेवलप करने के ऊपर फोकस करना, ये इसका मेन पर्पज है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब दोस्तों ऐसे ही यहाँ पर एक यूरोपियन कमीशन भी होता है। जो यूरोपियन यूनियन होता है ना, तो वो यूरोपियन यूनियन दूसरा ग्रुप है जिसमें 27 देश हैं यूरोप के, वो अलग है। वैसे यूरोपियन कमीशन की तरह ये भी ग्रुप है, लेकिन यूरोपियन कमीशन की पावर्स ज़्यादा हैं, इस वाले ग्रुप की पावर्स कम हैं। क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि ये जो यूरोपियन यूनियन में क्या होता है कि भाई कोई अग्रीमेंट आया है तो उसको हर एक व्यक्ति फॉलो कर रहा है, हर एक स्टेट फॉलो कर रहा है, कोई सवाल नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पर क्या है कि अपनी मर्जी है। इस यूनियन के अंदर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि भाई किसी के ऊपर दबाव नहीं डाला गया है, वो आराम से खुलकर चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं, ना फॉलो करना चाहे तो नहीं कर सकते, उनकी मर्जी है। अब जैसे आपने देखा यूरोपियन यूनियन वाला जो पूरा ग्रुप है, इस ये सारे के सारे यूरो का इस्तेमाल करता है, जो करेंसी है वो सेम है, सबकी कॉमन करेंसी है। जबकि यहाँ पर ये वाला जो यूनियन है, यूरेशियन वाला जो यूनियन है, यहाँ पे इनकी कोई कॉमन करेंसी नहीं है, सबकी अपनी अलग अलग करेंसीज देखने को मिल जाती हैं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। Now next article आता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, हमारे आईमैक कॉरिडोर के बारे में बात हो रही है। आपको पता है आईमैक कॉरिडोर कई बार हमने डिस्कशन किया है इसके बारे में। India, Middle East and Europe corridor, क्या है ये कॉरिडोर, आइए ज़रा इसके बारे में डिटेल से बात करते हैं। अभी ये न्यूज़ में वापस से क्यों आया, क्योंकि वैसे हमने बहुत डिस्कशन किया है। न्यूज़ में इसलिए आया क्योंकि दोस्तों अभी इंडिया हाल ही में यूएई के विजिट पर जाकर पहली बार यहाँ पर इसको लेकर डिस्कशंस करने की बात कर रहा है। तो यूएई के साथ में पहली बार बातचीत रखी जा रही है इस आईमैक कॉरिडोर के बारे में कि कैसे इसको इंप्लीमेंट करना है, कैसे लागू करना है, क्योंकि जल्द से जल्द आईमैक कॉरिडोर को चालू करना यहाँ पर शुरू करना है, ये इन कंट्रीज़ का मेन टारगेट है। अब पता होगा आईमैक कॉरिडोर का ये जो मेन आइडिया है, ये आया कहाँ से था? ये आया था साल 2020, सॉरी साल 2020 कह रहा हूँ, साल 2023, पिछले साल की बात है। आपको पता है पिछले साल जो जी ट्वेंटी का समिट है वो पहली बार भारत में हुआ। ठीक है, अब जो जी ट्वेंटी का समिट इंडिया में हुआ लास्ट ईयर, उस समिट के दौरान एक नए कॉरिडोर का अनाउंसमेंट हुआ। उस कॉरिडोर का नाम दिया गया आईमैक कॉरिडोर। अब आईमैक कॉरिडोर में दोस्तों इंडिया, ये आप देख पाओगे इंडिया, ये हो गया मिडिल ईस्ट एंड ये हो गया यूरोप। इन तीनों अलग अलग एरियाज को जोड़ने की बात की गई है इस कॉरिडोर में। सवाल यह है जोड़ेंगे कैसे सर? तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख पाओगे इंडिया को जोड़ा जाएगा मिडिल ईस्ट से, मिडिल ईस्ट में स्पेशली यूएई से। यूएई यहीं पर तो है। अब यूएई का जो पोर्ट होगा उसको हम क्या करेंगे, अपने मुंबई वाले बंदरगाह से जोड़ देंगे। अब मान लो भारत को सीधा यूरोप सामान भेजना है या यूरोप से सीधा इंडिया सामान आना है या इस वाले एरिया से सीधा यूरोप में जाना है या यूरोप से इधर आना है, या मतलब कहीं पर भी इन तीनों रीजन्स में कहीं पर भी अगर इन तीनों को एक दूसरे से व्यापार करना है तो वो कैसे कर सकेंगे? एग्जाम्पल लेते हैं, इंडिया से यूरोप तक व्यापार करना है। भारत क्या करेगा, जहाज से अपना सामान भेज देगा यूएई के बंदरगाह तक। अब यूएई से दोस्तों रेलवे लाइन चलाई जाएंगी, पटरियां बिछाई जाएंगी।
और ये पटरियां बिछकर सीधा इसराइल तक जाएंगी। यहाँ पर इसराइल है। अब इसराइल के पास यहाँ पर मेडिटेरेनियन सी है और मेडिटेरेनियन सी में यहाँ पर इसराइल के पास में एक पोर्ट है जिसका नाम है हाइफा पोर्ट, जिसको यहाँ पर अडानी साहब ने खरीदा हुआ है। ठीक है, इंडिया का एक्सेस है उस पर, तो वो हाइफा पोर्ट यहाँ पर है। अब वो हाइफा पोर्ट को क्या करेंगे हम, सीधा जोड़ देंगे यूरोप से। ये जो देश आपको नीचे दिख रहा है ये ग्रीस है। अब ग्रीस के पास में भी यहाँ पर समुद्र के किनारे एक पोर्ट है जिसका नाम है पोर्ट ऑफ पायरेस। तो इन पोर्ट्स को ऐसे जोड़ दिया जाएगा। अब फिर यहाँ पर रेलवे लाइन आ जाएगी जिसके बेसिस पर आप देख पाओगे पूरे यूरोप को इंडिया से जोड़ दिया गया। कोई व्यापार करना है हमें, कुछ सामान बेचना है तो सीधा यहाँ पर वो जहाज़ से जाएगा, फिर उसको अनलोड किया जाएगा, ट्रेन में रखा जाएगा, वो पहुंचेगा हाइफा पोर्ट, फिर हाइफा पोर्ट से फिर जहाज़, फिर then उसके बाद में यहाँ पर पूरे यूरोप तक उस सामान का एक्सेस मिल जाएगा। ऐसे अगर उन्हें कुछ बेचना है तो वो यहाँ बेच पाएंगे। अगर बीच वाले मिडिल ईस्ट वाले रीजन को इधर उधर ट्रेड करना है वो कर पाएंगे। यहाँ पे हर एक कंट्रीज़ को फ़ायदा नज़र आ रहा है, जिस बेसिस पर आईमैक कॉरिडोर को यहाँ पर जल्द से जल्द लागू करने के बारे में डिस्कशंस चल रहे हैं। समझ गए? तो अभी रिसेंटली भारत और यूएई के बीच में डिस्कशन हुआ आईमैक कॉरिडोर को इंप्लीमेंट करने के लिए। अभी आईमैक कॉरिडोर के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन लिखित में है, जो मैंने आपको समझाया वही चीज़ यहाँ पर लिखित में प्रोवाइड करवा दी गई है कि हाइफा को ग्रीस के पोर्ट से कनेक्ट कर दिया जाएगा। इससे क्या होगा, हमारा यूरोपियन मतलब पूरा यूरोप, मिडिल ईस्ट और इंडिया जुड़ जाएंगे। सवाल यह है इससे फ़ायदा क्या होगा? बहुत सारे फ़ायदे होंगे इससे। यहाँ पर दोस्तों जो लंबा डिस्टेंस पहले कवर करना पड़ रहा था वो लंबा डिस्टेंस अब नहीं कवर करना पड़ेगा। जो पोल्यूशन हो रहा था वो नहीं होगा, समय कम लगेगा। ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिल जाएंगे। एक ऑल्टरनेट रूट भी हमारे पास में होना चाहिए, वो ऑल्टरनेट रूट का यहाँ पर एक एक्सेस हमको मिल जाएगा। ये क्लियर किया गया। ठीक है, आगे आते हैं ना दोस्तों। अब आते हैं अपने प्रीलिम्स रैपिड फायर के क्वेश्चंस के ऊपर। देखते हैं आपने इस लेक्चर को कितने कंसंट्रेशन से सुना है। एक एक करके बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सामने, इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। मैं स्टार्टिंग में पहले सारे क्वेश्चंस बताऊंगा, उसका आंसर आप फटाफट देते हुए चलना। लास्ट में सभी के आंसर्स एक साथ बताऊंगा, उनको चेक करना, रीमैच करना, देखना कितने क्वेश्चन आपने सही किए और कितने गलत किए हैं। चलिए question number one, which one of the following is the primary objective of SPECULOOS project? अब ये जो स्पेक्यूलस प्रोजेक्ट है दोस्तों, ये हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला। इस प्रोजेक्ट का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? Option number A, to study the atmosphere of gas giants, या option number B, to investigate the potential of life on Mars, या option number C, to search for exoplanets orbiting around ultra cool dwarf star, या ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। तो बताओ इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। बहुत सरल है, अभी हमने डिस्कशन किया है, थंबनेल वाला आर्टिकल है, तो आप आराम से अब इसका जवाब दे पाओगे। नेक्स्ट बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन क्वेश्चन है, फोंगपुई नेशनल पार्क हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला, ये कौन से राज्य में लोकेटेड है? Option number A Sikkim, B Mizoram, C Himachal Pradesh या फिर डी उत्तराखंड। बताइए। अगेन एक और ईजी सा क्वेश्चन। ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है, देखते हैं इस क्वेश्चन को सही तरीके से कौन सॉल्व करता है। यहाँ पे आपको चार देशों के नाम दिए हैं, Russia, Kazakhstan, Belarus and Iran. आपसे पूछा गया इन चारों में से कितने मेंबर्स हैं यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के, इन चारों में से कितने कंट्रीज हैं जो यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के मेंबर्स हैं। ऑप्शन नंबर ए केवल एक, बी केवल दो, सी केवल तीन, या फिर डी चारों के चारों इसके मेंबर्स हैं। बताइए इसका सही, सही उत्तर क्या होना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया नेशनल एंडेंजर्ड स्पीशीज डे के बारे में। इस डे से संबंधित दो स्टेटमेंट्स आपके सामने, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, यह जो दिन है इसको ऑब्जर्व करते हैं हम हर साल मई के महीने में तीसरे फ्राइडे को। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि अभी 2024 का जो यहाँ पर इस डे का थीम है वो है सेलिब्रेट सेविंग स्पीशीज। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। फिर नेक्स्ट आपसे यहाँ पर पूछा गया आइबेरियन लिंक्स के बारे में। आइबेरियन लिंक्स से संबंधित अगेन आपके सामने दो स्टेटमेंट से बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, जो आइबेरियन लिंक्स है ये जनरली यहाँ पर एक नॉक्टर्नल आपको एनिमल देखने को मिलेगा जो रात में जागने का काम करता है, रात में एक्टिव रहता है। दूसरा, ये एनिमल दोस्तों पूरे यूरोपियन कॉन्टिनेंट में पाया जाता है। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है कैल्शियम कार्बाइड के बारे में। फिर से कैल्शियम कार्बाइड से रिलेटेड आपके पास में तीन स्टेटमेंट है, बताना इनमें से कितने स्टेटमेंट सही है, कौन सा स्टेटमेंट सही है ये नहीं बताना, कितने स्टेटमेंट सही है ये बताना है। सबसे पहला, जो कैल्शियम कार्बाइड है दोस्तों इसका यूज किया जाता है फलों को पकाने के लिए। दूसरा, ये हाईली रिएक्टिव कंपाउंड है और ये एसिटिलीन गैस को रिलीज करता है। तीसरा, ये एक सीरियस हेल्थ इशू क्रिएट कर सकता है एक इंसान में डिजीनेस और उसको काफ़ी ज़्यादा प्यास लग सकती है अचानक अचानक से। तो बताइए यहाँ पर तीनों में से कितने स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन नंबर ए केवल एक, बी केवल दो, सी तीनों सही है या फिर डी इनमें से कोई सा भी नहीं सही है। नौ अगला क्वेश्चन दोस्तों बात करता है, एक टर्म है विशिंग, अभी ये न्यूज़ में देखने को मिला। तो ये जो विशिंग टर्म है इससे संबंधित यहाँ पर चार स्टेटमेंट है, बताइए इनमें से कौन सा सही है। पहला, ये विशिंग टर्म क्या है? ऑप्शन नंबर ए, क्या ये एक नया मेथड है जिसके बेसिस पर हम ह्यूमंस में प्रोटीन कंटेंट को एनालाइज कर सकते हैं? या ऑप्शन नंबर बी, ये एक प्रकार का यहाँ पर फिशिंग है, यानी एक अटैक है जो कि एक कॉल के थ्रू की जाती है मोबाइल फ़ोन या लैंडलाइन नंबर पे। ऑप्शन नंबर सी, क्या ये एक नई क्रिप्टो करेंसी माइनिंग टेक्निक है? या ऑप्शन नंबर डी, ये एक ट्रेडिशनल चावल को उगाने का मेथड है जो साउथ अमेरिका में प्रैक्टिस किया जाता है। तो बताइए इन चारों में से कौन सा टर्म सही है या फिश विशिंग वर्ड को डिनोट करता है। तो दोस्तों ये थे हमारे सारे के सारे क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों ने सभी क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। चलिए अब एक एक क्वेश्चन करके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स को देखते हैं। आप लोग उसको रीमैच कीजिएगा, जो भी आपका स्कोर आता है उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले लास्ट लास्ट वाले क्वेश्चन से शुरू करेंगे। यहाँ पे आपसे पूछा गया था ये टर्म जो विशिंग है इससे संबंधित बताइए इन चारों में से कौन सा जो ऑप्शन है वो सही है। तो ये टर्म क्या है दोस्तों? ये इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी होगा। ये एक प्रकार का फिशिंग अटैक है जिसमें एक, आपको पता है ना, वॉइस कॉल करके यहाँ पर एक फ्रॉडस्टर एक इंसान को बहलाने का काम करता है, उससे सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन निकलवाने का काम करता है। ये हमने अभी थोड़ी देर पहले समझा था।
फिर उसके बाद अगले क्वेश्चन में कैल्शियम कार्बाइड के बारे में पूछा गया है। तीन स्टेटमेंट है, बताइए इनमें से कितने स्टेटमेंट सही हैं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी है, यहाँ पर तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं। क्यों? इसी कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल करते हैं हम फलों को पकाने के लिए। दूसरा बिल्कुल एसिटिलीन गैस को रिलीज करता है। तीसरा बिल्कुल यहाँ पर ह्यूमन के ऊपर डिजीनेस जैसा इंपैक्ट पड़ सकता है। फिर आपसे पूछा गया आइबेरियन लिंक्स के बारे में बताइए, दो स्टेटमेंट है, दोनों में से कौन सा सही है। तो केवल पहला वाला सही है, दूसरा वाला गलत है, क्योंकि दूसरा वाला इसलिए गलत है क्योंकि यहाँ पे बोला गया है कि ये केवल यूरोपियन कॉन्टिनेंट, पूरे यूरोपियन कॉन्टिनेंट में पाई जाती है, ऐसा नहीं है दोस्तों, यूरोपियन कॉन्टिनेंट में नहीं, केवल दो कंट्रीज में, स्पेन और पोर्चुगल के अंदर में ये एनिमल पाया जाता है। That is why option number A one only is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया नेशनल एंडेंजर्ड स्पीशीज डे के बारे में बताइए, दो स्टेटमेंट है, कौन सा सही है। तो यहाँ पर सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही हैं कि बिल्कुल ये जो डे है दोस्तों ये हर महीने मई के महीने में तीसरे फ्राइडे को सेलिब्रेट किया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, 2024 का जो इसका थीम है वो है सेलिब्रेटिंग सेविंग स्पीशीज, तो option number C both one and two is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया कि यहाँ पर चार देशों के नाम है, रशिया, कजाकिस्तान, बेलारूस, ईरान, बताइए इनमें से कौन कौन से देश हैं जो यूरेशियन इकोनॉमिक यूनियन के मेंबर्स हैं। तो इसका सही उत्तर आता है option number C only three. कौन कौन से तीन देश हैं? रशिया, कजाकिस्तान, बेलारूस। स्टार्टिंग के तीनों मेंबर्स आपको इस यूनियन के देखने को मिलेंगे। ईरान इसका मेंबर नहीं है, that is why यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया, फांगपुई नेशनल पार्क कौन से राज्य में लोकेटेड है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी मिजोरम के अंदर में लोकेटेड है। तो अगेन सिंपल सा क्वेश्चन था। फिर आपसे यहाँ पे पूछा जाता है स्पेकुलस के बारे में, तो जो स्पेकुलस प्रोजेक्ट है दोस्तों इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, इसका मेन ऑब्जेक्टिव है जो एक्सोप्लैनेट्स होते हैं, हमारे सोलर सिस्टम से बाहर जो प्लैनेट्स होते हैं उनको सर्च करना, स्पेशली ऐसे प्लैनेट्स जो यहाँ पे ड्वार्फ स्टार को ऑर्बिट कर रहे हैं उन प्लैनेट्स को सर्च करना। तो अभी यहाँ पर आपको पता है ना, एक ऐसे नया प्लैनेट डिस्कवर किया गया है जो पृथ्वी के साइज जितना है, उसके बारे में हमने कवर किया था, तभी मैंने आपको बता दिया था। चलिए तो दोस्तों ये था हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन। तो कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं बताइए ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में, अपना जो भी स्कोर है उसको लिखिएगा। बाकी कल फिर से मिलेंगे और कल फिर से क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, और किसी को यहाँ पर डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं अगर क्वेश्चन थोड़े से कम सही हो रहे हैं तो धीरे धीरे करके चीज़ें सही होने लगेंगी। हमारा स्टार्टिंग में कंसंट्रेशन लेवल काफ़ी कम होता है, धीरे धीरे इंप्रूव हो जाएगा और डेफिनेटली आप करते रहोगे तो इंप्रूवमेंट होता ही है सभी के अंदर में। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। अच्छा दोस्तों एक बात और, जैसा मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ, बीच में वीडियो का गैप हो गया है, पिछले सप्ताह एक गैप हो गया था और कल वीडियो आपका नहीं आ पाया था, तो उसके लिए परेशान ना होइएगा, क्योंकि जो भी आपके वीडियो मिस होते हैं उसका कंटेंट आपके आने वाले वीडियोस में कवर हो जाता है। पहले मैंने आपको बताया था, जैसा आपने देखा होगा इसमें कुछ आर्टिकल्स एक दो दिन पुराने भी नजर आ रहे होंगे। रीज़न ये है कि वीडियो जो मिस हुआ है उसके आर्टिकल्स भी इसमें इंक्लूड कर दिए गए।
ठीक है, उसी के बेसिस पर क्वेश्चंस भी आपको मिल गए, तो क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी हो गई है। बाकी मैं कोशिश करूंगा ये वीडियोस बिल्कुल भी स्किप ना हो, डेली बेसिस पे मॉर्निंग में 5 बजे ये वीडियो मिल जाए। और The Hindu का वीडियो आजकल कोशिश चल रही है कि 9 बजे तक आपको मिल जाए। समय ज़्यादा लगता है यार पीपीटीज़ क्रिएट वगैरह करने में, उसमें एक्सप्लेनेशन ज़्यादा होता है, आर्टिकल ज़्यादा होते हैं, तो उसको भी मैं मॉर्निंग में 9 बजे तक अपलोड करने की कोशिश कर रहा हूँ। पिछले 2 दिनों से चल रहा है। और बाकी आप दोनों वीडियोज़ को अगर फॉलो कर रहे हो, The Hindu का और ये Indian Express का, दोनों वीडियोज़ अगर आप लेकर चल रहे हो तो मैं मानता हूँ आपके सारे Current Affairs कवर हो रहे होंगे। ठीक है, ऐसा कोई आर्टिकल नहीं होगा अगर वहाँ से एग्जामिनेशन में कोई क्वेश्चन आएगा तो आप उसको सॉल्व नहीं कर पाओगे। इतनी डिटेलिंग्स आपको इन दोनों वीडियोज़ में प्रोवाइड करवा दी जाती हैं। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।